हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपकी अपनी class triple C by first पर। आज Tally का पार्ट सेवन है और आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि यहाँ पर आज जैसा कि हमने इससे पिछले क्लास में आपको बताया था बैलेंस शीट के बारे में, तो आज वो आज कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर sundry creditor, sundry debtor, current asset, investment, fix asset, इन सभी के अंडर में ledger क्रिएट करेंगे और आपको पूरा कंप्लीट समझ में आ जाएगा अगर आप पूरा क्लास करते हैं। ठीक है, ये क्लास आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहले ही बता दिया है। तो सभी साथी क्लास को पूरा देखें, हो सकता है क्लास थोड़ा सा बड़ा हो जाए लेकिन आपको कंप्लीट देखना है। ठीक है, और आने वाले समय में Tally के ऐसे ही क्लास आपको मिलते रहेंगे। अगर आप पूरा सीरीज फॉलो करेंगे Tally का तो मुझे लगता है कि आप आसानी से Tally को सीख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर किसी भी बच्चे को कहीं पर भी समझ में ना आए तो प्लीज़ सभी लोग कमेंट अवश्य करें, ताकि मुझे थोड़ा पता चल पाया कि कहाँ पर प्रॉब्लम रह गई है और क्या चीज़ आपके समझ में नहीं आ रही है, तो उस चीज़ को थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे। ठीक है, चलिए सभी साथी शेयर कर दो एक बार, और अभी आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर देना। ठीक है, और जो भी साथी चैनल पर नए हों आप लोग चैनल को subscribe करके बेल आइकन ऑन कर लेना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले चलते हैं बैलेंस शीट में। जैसा कि हम आपको एक बार फिर दिखाते हैं बैलेंस शीट आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर हमने एक इससे पहले की वीडियो में कैपिटल अकाउंट का ledger बना दिया था और बैंक कोड अकाउंट का भी ledger बना दिया था। जैसा कि आपको एक बार फिर बता दें, जो बैलेंस शीट है ये एक ऑडिट रिपोर्ट होती है किसी भी कंपनी की या किसी भी शॉप की। और अभी तक इस शॉप पर क्या था, जो काम हो रहा था वो मैनुअल accounting हो रही थी, बट अब इन्होंने क्या किया, कंप्यूटराइज करना चाहा। तो इसके लिए जो उनका बैलेंस शीट है वो पूरा देखना पड़ता है, या उनका जो आपका ऑडिट होता है, रिपोर्ट होती है, वो पूरा देखना पड़ता है और उसको फिर Tally में आपको लाना पड़ता है। जैसे आ, किसी पर पैसे उधार हैं, किसी को पैसे देने हैं, हमारे पास कितना Product सेव है, यानी कि आपकी दुकान में कितना अभी जो गुड्स है वो बचा हुआ है, है ना, किसको पेमेंट करना है किसको नहीं करना है, ये पूरा लेखा जोखा जो होता है इसको हमें अपनी जो हमने कंपनी बनाई होती है उस पर एज ए ओपनिंग बैलेंस चढ़ाना होता है। और जब ये काम कंप्लीट हो जाता है, पूरा ओपनिंग बैलेंस आपने सारा भर दिया, तब फिर आप अपनी Tally में काम शुरू कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं होता है कि कोई भी कंपनी, कोई भी दुकान जब ओपन की गई है तब शुरुआत से ही उसमें Tally में काम किया गया है, है ना। उसने क्या किया कि कुछ दिनों तक तो अपना मैनुअल काम किया, अपनी किताब कॉपी पर काम कर लिया, है ना, अपना उसने डायरी बना ली, उस पर सारा नोट करता था, अपना accounting जो भी था। बट कुछ दिनों के बाद जब उनकी शॉप अच्छी चलने लगी या कंपनी अच्छी चलने लगी तो सोचा कि अब Tally में सारा कुछ आना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, जो पुरानी बैलेंस शीट होती है उसको ओपनिंग अमाउंट में डालते हैं, यानी कि ओपनिंग ओपनिंग करते हैं उसको फिर से। Tally में सारा जो बैलेंस होता है पिछला, वो हम एज ए ओपनिंग बैलेंस के रूप में दिखाते हैं, है ना, जो भी हमारा कंपनी का डेटा होता है। तो ये चीज़ होती है बैलेंस शीट। चलिए अब यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे अनसिक्योर्ड लोन। अब इस शॉप पर क्या है, अनसिक्योर्ड लोन है जो कि पचास हज़ार रुपये का है। अब अनसिक्योर्ड लोन क्या होता है, जैसा कि हमने आपको इससे पहले की क्लास में बता रखा है कि ऐसा लोन जो अपने दोस्तों से, रिलेटिव से और किसी भी जान पहचान वाले व्यक्ति से लिया जाता है, जो कि बिना शर्त का होता है, अनकंडीशनल होता है, वो आपका अनसिक्योर्ड लोन के अंतर्गत आता है। तो इसका लिस्ट ए आगे दिया गया है, जिसको देख करके आपको ledger बनाना पड़ेगा और अंडर किस में रहेगा, अनसिक्योर्ड लोन रहेगा, यानी कि ग्रुप जो रहेगा वो अनसिक्योर्ड रहेगा। ठीक है, तो हम आपको पहले लिस्ट ए यहाँ पे दिखाते हैं। मैंने यहाँ पे बना के रखी है लिस्ट ए, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए यहाँ पे लिस्ट ए आपके सामने है और ये लिस्ट ए यहाँ पे देखिए अनसिक्योर्ड लोन के अंदर आपको ledger क्रिएट करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है you can open ledger accounts under unsecured loan with list A. List A में जितने भी नेम यहाँ पे दिए गए हैं उनको देख करके आपको अनसिक्योर्ड लोन के अंदर ये सारा लिस्ट आपको बना देना है, ताकि Tally में लिख जाए कि हमने आ, इतने लोगों से लोन लिया है। अभी तक तो आप कॉपी पे लिखते थे, लेकिन अब हम सारा काम Tally पे करने वाले हैं। तो हमने क्या किया, अनसिक्योर्ड लोन जितना जहाँ से भी लिया है उन सभी के नाम यहाँ पर हमें देने हैं। तो कैसे ledger हमें बनाना पड़ेगा ये चीज़ हम आपको आज बताएंगे इस Tally में। तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा Tally में और अपनी कंपनी को यहाँ पे लॉगिन करना होगा। तो कंपनी को लॉगिन कर लेते हैं यहाँ से, और इसके बाद यहाँ पे यूजर नेम एंड पासवर्ड डाल के इसको लॉगिन कर लिया। अब ledger क्रिएट करने के लिए हमें आना कहाँ होगा, तो अकाउंट्स इन्फो में। जैसा कि हमने आपको बता भी चुके हैं कि ledger kaise banate hai, तो आप सभी को पता है, पिछले क्लास आपने देखे हैं। अकाउंट्स इन्फो पे जब आप एंटर प्रेस करते हैं उसके बाद नीचे एक ऑप्शन आता है ledger का, जैसा कि आप देख सकते हैं ग्रुप्स के नीचे क्या है, लेजर्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको एंटर प्रेस करना होता है। अब एक तो हम सिंगल ledger बनाते हैं और एक हम मल्टीपल ledger बनाते हैं। जब हमने कहा था कि आपके पास ledger ज़्यादा हो, जब दस बीस या चार पाँच छः सात आठ ledger हों तो उनको मल्टीपल में बनाने में थोड़ा आसानी रहती है, एक ही ग्रुप के जब होते हैं, है ना। तो हम क्या करते हैं, हमारे पास चार पांच नाम है, इसलिए हम मल्टीपल ledger में क्रिएट करेंगे। दोनों में कोई भी फर्क नहीं है, सिंगल में बना लो या मल्टीपल में बना लो, बट मल्टीपल ledger थोड़ा आपका कार्य जल्दी करा देता है, समय की बचत हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर करते हैं एंटर, और अब मल्टीपल ledger का आपके सामने ये फॉर्म ओपन हो चुका है, है ना, मल्टी ledger क्रिएशन का। और यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछेगा अंडर। देखिए यहाँ पे जो पूछ रहा है ना अंडर, ये कह रहा है कि जो ledger आप बनाने जा रहे हैं वो किस अंडर में होना चाहिए। तो हमें पता है कि हम जो ledger बनाने जाने हैं वो हमारे अनसिक्योर्ड लोन हमारा है, है ना, तो अनसिक्योर्ड में रहेगा। यहाँ पे मुझे यहाँ लिस्ट से आपको अनसिक्योर्ड लेना पड़ेगा। तो हम यूएन अगर प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पे अनसिक्योर्ड लोन आपको डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अनसिक्योर्ड लोन आपको डिस्प्ले हो रहा है और आप इसे एंटर प्रेस कर देंगे तो ये आपका जो है यहाँ पे आ जाएगा। ये ऊपर यहाँ पे आ चुका है अनसिक्योर्ड लोन, है ना। तो अब हमने ग्रुप सेलेक्ट कर लिया है और अब जितने भी आपके पास नेम है, यानी कि जितने लोगों से भी आपने लोन लिया है, सभी का नाम यहाँ पे आप डाल सकते हैं और यहाँ पर उनका ओपनिंग बैलेंस डाल देंगे, ठीक है। चलिए हम आपको यहाँ पे बना के दिखाते हैं। तो हम देखते हैं कि कौन-कौन से ledger मुझे क्रिएट करने हैं। एक तो हमारा आदेश एजेंसीज का है जो कि दस हज़ार रुपये लिया है, आदेश एजेंसीज, है ना। तो यहाँ पे डालते हैं आदेश एजेंसीज और यहाँ से दस हज़ार अमाउंट आपने भर दिया। एक बार एंटर प्रेस करना है। अब सेकेंड ledger आपको बनाना है तो सेकेंड ledger आपका कौन सा है, किरण स्टोर है, बीस हज़ार पाँच सौ रुपये का। किरण स्टोर आ गया बीस हज़ार फाइव हंड्रेड, ओके। थर्ड आपका ledger कौन सा है, एक बार फिर से चेक करते हैं। थर्ड आपका है महेश इलेक्ट्रॉनिक्स का पचानवे सौ का, महेश इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया आपका, ठीक है, पचानवे सौ का। और उसके बाद आपका क्या है, शायद आपका है शीला एजेंसीज दो हज़ार, शुभम इलेक्ट्रॉनिक्स पाँच हज़ार, ठीक है, शुभम इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया पाँच हज़ार। और इसके बाद एक और बचा हुआ है बिमल इलेक्ट्रॉनिक्स तीन हज़ार। देखिए बिमल इलेक्ट्रॉनिक्स तीन हज़ार आपने भर दिया है। एंटर प्रेस करेंगे और इसके बाद अब आपका यहाँ से सारे ledger आपने बना लिए हैं। टोटल अमाउंट कितना है, पचास हज़ार का है। अभी चेक भी करेंगे कि कैसे इसको चेक करते हैं। अब इसके लिए मुझे सेव करना पड़ेगा तो हम एक बार और एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर एक्सेप्ट का स्क्रीन आ चुका है आपके सामने और एक बार आप एंटर प्रेस कर दें या बाई प्रेस कर देते हैं तो ये सेव हो जाएगा। तो हमने एक बार एंटर प्रेस कर दिया, हमारा जो ledger हमने बनाए थे वो सेव हो चुके हैं, ठीक है। इतना सा काम आपने कर लिया और इसको प्रैक्टिस आप लोग ज़रूर करें, ठीक है। अपने लैपटॉप पर, पीसी पर प्रैक्टिस करेंगे तो सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। देखिए अब यहाँ पे लिखा है चेक आफ्टर एंटरिंग करेक्टली, अगर आपने सही से भर लिया है तो इसको आप चेक भी कर लीजिए। कैसे करेंगे चेक, तो इसके लिए आपको गेटवे ऑफ Tally पे जाना पड़ेगा, फिर बैलेंस शीट पे जाना पड़ेगा, फिर लोन्स लायबिलिटीज़ और उसके बाद अनसिक्योर्ड लोन का ऑप्शन दिखेगा और एंटर प्रेस करेंगे तो पूरा लिस्ट आपको वहाँ डिस्प्ले हो जाएगा विद टोटल अमाउंट के साथ में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे वापस आते हैं गेटवे ऑफ Tally पे और इसके बाद मुझे बैलेंस शीट पे जाना पड़ेगा। तो यहाँ नीचे आएंगे बैलेंस शीट पर और बैलेंस शीट पर आपको एक बार एंटर प्रेस करना है। उसके बाद आपको यहाँ जाना है, देखिए यहाँ पर आपको आना पड़ेगा लोन्स लाइबिलिटीज़ में, ठीक है। यहाँ पे अमाउंट देखो आ रहा है पचास हज़ार रुपये का और कितने लोग इसमें शामिल हैं तो आप एक बार इंटरप्रेस करेंगे। उसके बाद यहाँ अनसिक्योर्ड लोन आ रहा है, इस पर आप इंटरप्रेस कर देंगे। देखिए पूरा लिस्ट आपके सामने आपको दिखाई जा रही है यहाँ पे, है ना, आप देख सकते हैं पूरा लिस्ट आपके सामने है और टोटल अमाउंट जो है वो पचास हज़ार है। आप मैच कर सकते हैं जो आपने यहाँ पे लिस्ट बना रखी है, इसे आप मिला लीजिए पूरा कि सही है अथवा नहीं है, तो आप इसे चेक अवश्य किया करें ताकि आप, आपकी मिस्टेक नहीं होगी। तो ये हो चुका है कंप्लीट हमारा। स्कैप बटन से वापस आते हैं। अब देखिए इतना काम करने के बाद जो बैलेंस शीट भी है हमारा, उसके बाद क्या है, सन्डी क्रेडिटर है एक लाख नब्बे हज़ार रुपये के, यानी कि जो सन्डी क्रेडिटर हैं वो आपके एक लाख नब्बे हज़ार रुपये के हैं। लिस्ट बी में दिखाए गए हैं, जिन लोगों से हमने माल उधार खरीदा है वो हमारे सन्डी क्रेडिटर होते हैं, इनको पेमेंट नहीं किया गया है अभी, तो इसको भी मुझे अब अपने कंप्यूटर पर लाना पड़ेगा एज ए ओपनिंग बैलेंस के रूप में। तो लिस्ट बी हमारे सामने ये है सन्डी क्रेडिटर की, और यहाँ पर क्या करते हैं, देखिए यहाँ लिस्ट बी में क्या करना है, आपको आज़ाद ट्रेडर्स नाम से बनाना है पचास हज़ार रुपये का, ठीक है, जो कि कहाँ रहेगा, आपका सन्डी क्रेडिटर में रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अकाउंट में जाएंगे, ledger में जाएंगे और मल्टीपल ledger में फिर से आप आएंगे, क्रिएट करेंगे और ये आपका सन्डी क्रेडिटर है, तो आप यस यू प्रेस करते हैं, साइड में आप यहाँ किनारे पे देखते हैं तो यहाँ पे सन्डी क्रेडिटर का एक ऑप्शन आपको दिख-, दिखता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एक बार बस आपने सेलेक्ट कर लिया है सन्डी क्रेडिटर, जितने भी नाम है सारे आप यहाँ पे डाल देंगे, है ना, और उसके बाद आप सेव करा लेंगे। तो आज़ाद ट्रेडर्स पचास हज़ार रुपये यहाँ पे डाल देते हैं, आज़ाद, ठीक है, ट्रेडर्स पचास हज़ार रुपये हो गया। इसके बाद सेकेंड आपका दिया गया है अनमोल इलेक्ट्रॉनिक्स बीस हज़ार रुपये का, तो अनमोल इलेक्ट्रॉनिक्स का है बीस हज़ार रुपये का। नेक्स्ट दिया गया है आपका सचिन इलेक्ट्रॉनिक्स साठ हज़ार का, सचिन इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया आपका साठ हज़ार रुपये का। और इसके बाद आपका दिया गया है सर्विस कंप्यूटर पैंतीस हज़ार का, सर्विस पैंतीस हज़ार हो गया सर्विस कंप्यूटर। नेक्स्ट आपका क्या है और लास्ट आपका है सुधीर एजेंसीज पैंतीस सौ रुपये का, सुधीर एजेंसीज पैंतीस सौ रुपये, और इसको आप सेव करा देंगे, ठीक है। ये भी आपका सेव हो चुका है। वापस आ जाएंगे, इसको एक बार चेक करेंगे, तो चेक करने के लिए gateway of Tally, balance sheet और इसके बाद करंट लायबिलिटीज में आपको मिलेगा सन्डी क्रेडिटर, ठीक है। तो करंट लायबिलिटीज में आपको जाना है और सन्डी क्रेडिटर को चेक कर लेना है। चलिए चलते हैं Tally में, यहाँ पे जाते हैं बैलेंस शीट पे, सबसे पहले बैलेंस शीट पे आ गए। इसके बाद मुझे कहाँ जाना पड़ेगा, करंट लायबिलिटीज में आ गए और यहाँ पे इंटरप्रेस किया और सन्डी क्रेडिटर को हमने यहाँ पे देखा।
तो एक बार इंटरप्रेस करते हैं, देखिए सन्ड्री क्रेडिटर हमें यहाँ पे दिखाया जा रहा है एक लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये। यहाँ पे ये टोटल अमाउंट थोड़ा है ना, एक लाख अड़सठ हज़ार फाइव हंड्रेड यहाँ पे आया है। और यहाँ देखते हैं क्या है, एक लाख नब्बे हज़ार है। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक लग रहा है, शायद ये योग यहाँ पे गलत होगा, Tally में बिल्कुल सही आ रहा है बट ये योग गलत हो गया है, है ना। तो यहाँ पर भी सही कर देते हैं, एक बार इसको चेक कर लेते हैं कि क्या योग गलत है या सही है। तो एक लाख अड़सठ हज़ार फाइव हंड्रेड ही है, है ना, इसको सही कर देते हैं। ओके, ये चीज़ तो ये हो चुका है कंप्लीट। इसके बाद जो आपका रहेगा लिस्ट सी रहेगा। लिस्ट सी में क्या है, फिक्स असेट है, है ना। आपको बैलेंस शीट दिखाते हैं, यहाँ पर भी सही कर देते हैं, एक सिक्स एट, एक अड़सठ फाइव हंड्रेड हो गया, ठीक है। अब देखिए फिक्स असेट में आपका ये लिस्ट सी में आपको दिखाया गया है और ये आपके पचास हज़ार रुपये हैं, ठीक है। अब लिस्ट सी आपको दिखाते हैं, ध्यान से देखना पूरा क्लास आप लोग, ठीक है। फिक्स असेट में क्या होता है, जो आपके पास आ, सामान होता है, जैसे कि कंप्यूटर हो गया कंपनी में, कंपनी का फर्नीचर हो गया, ये सब आपका फिक्स असेट में आता है। तो कंप्यूटर सत्ताईस हज़ार पाँच सौ के हैं और फर्नीचर इनका बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का है, टोटल पचास हज़ार है। चलिए ledger क्रिएट करते हैं फिक्स असेट में, फिर आपको मल्टी ledger में ही जाना है, तो आप अकाउंट इन्फो, उसके बाद लेजर्स में जाएंगे और यहाँ पे क्रिएट करेंगे। अब अंडर ग्रुप हमारा क्या रहेगा, फिक्स असेट। तो एफ आई प्रेस करने पर आपको मिल जाएगा फिक्स असेट। और यहाँ पर एक तो हमारा कंप्यूटर का है, कंप्यूटर हमारा कितने का है, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का है। उसके बाद सेकेंड हमारा है फर्नीचर, तो फर्नीचर का बना लिया बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये और इसको हम सेव करा लेते हैं। सेव कराने के बाद अब इसको चेक कैसे करते हैं, तो यहाँ पे आपको बताया गया है चेक आफ्टर इंटर्ड करेक्टली, जब आपने सही से भर लिया हो तो बैलेंस शीट में जाकर आपको फिक्स असेट में जाना है, है ना, बैलेंस शीट फिक्स असेट। तो आपको आना है यहाँ गेटवे ऑफ Tally, उसके बाद बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट पे जाने के लिए आप अपने कीबोर्ड से बी प्रेस कर सकते हैं। जैसे बी प्रेस करेंगे बैलेंस शीट में जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे आप फिक्स असेट, तो देखिए ये आपको मिल रहा है फिक्स असेट, जो आपको टोटल अमाउंट भी दिखाया जा रहा है। आपको इस फिक्स असेट पे करना है क्लिक, तो इससे पता चलेगा कि कौन-कौन से यहाँ पे प्रोडक्ट शामिल हैं। तो यहाँ पे कंप्यूटर और फर्नीचर शामिल है और ये आपके पास सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का कंप्यूटर, बाईस हज़ार पाँच सौ का फर्नीचर है। टोटल अमाउंट भी आपको यहाँ डिस्प्ले हो रहा है पचास हज़ार रुपये का, और जो कि आपका भी कितना है पचास हज़ार रुपये का है, यानी कि ये है आपका पचास हज़ार रुपये का, ठीक है। तो ये मैच अवश्य कर लिया करो।
इसके बाद अब एक और अभी बनाना है आपको इन्वेस्टमेंट के अंदर। अब इस कंपनी ने या इस दुकान वाले ने क्या किया है कि कुछ पैसा इन्वेस्ट भी किया है, सचिन आरडी अकाउंट ओपन किया है और सुरेश आरडी अकाउंट ओपन किया है, तो इनको भी हमें ledger बनाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो वापस आते हैं gateway of Tally, account info में जाते हैं, लेजर्स में जाते हैं, क्रिएट करेंगे। अब इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हम आई प्रेस करते हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए आई प्रेस किया, देखो ये मिल गया आपको इन्वेस्टमेंट, ये यहाँ पे, ठीक है। एंटर प्रेस करके इसको हमने ला लिया यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे हमें बनाना है आ, कौन सा ledger नेम है यहाँ पे, सचिन आरडी अकाउंट पैंतीस हज़ार रुपये का, तो डाला हमने सचिन आरडी अकाउंट पैंतीस हज़ार का। नेक्स्ट हमारा है सुरेश आरडी अकाउंट, ये रहेगा आपका पैंतीस हज़ार हो गया, और सुरेश का कितना है, पच्चीस हज़ार का है। टोटल अमाउंट साठ हज़ार हो गया। चेक कैसे करते हैं इन्वेस्टमेंट को, तो देखिए यहाँ पर आपका दिया गया है बैलेंस शीट में जाना है और इन्वेस्टमेंट में जाना है, है ना। तो आप गेटवे ऑफ Tally में आएंगे, बैलेंस शीट के लिए बी प्रेस कर दिया, इन्वेस्टमेंट आपको यहाँ डिस्प्ले हो रहा है और इस इन्वेस्टमेंट पे आपको एक बार एंटर प्रेस करना है। देखिए टोटल अमाउंट यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो रहा होगा नीचे, और ये पैंतीस हज़ार का सचिन आरडी अकाउंट है, सुरेश आरडी अकाउंट पच्चीस हज़ार का है। टोटल हमारा यहाँ पे साठ हज़ार का दिया गया है, ठीक है। आप इसके बटन से वापस आएंगे और इसके बाद आप देखिए ये लिस्ट डी आपने बना ली है। लिस्ट ई में हमारे दिए हैं सन्ड्री डेटर्स। सन्ड्री डेटर्स कौन होते हैं, जिनको हमने माल बेचा होता है, तो ये भी हमें हिसाब किताब अपना कंपनी में Tally में अपना चढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हमने जो बेचा है प्रोडक्ट अभी उसका पैसा मुझे रिसीव नहीं हुआ है। तो ऐसे कितने लोग हैं, आरती एजेंसी हैं, दीपक ट्रेडर्स हैं, महेंद्र स्टोर हैं, दीक्षा एजेंसी है, इन लोगों से हमने पेमेंट रिसीव नहीं किया है, तो इनको भी हमें अपने कंप्यूटर पर एज ए ओपनिंग बैलेंस के रूप में ledger बनाना पड़ेगा, ठीक है, ताकि सारी चीज़ें आपको याद रहें, क्योंकि ध्यान रहना है कि आप मैनुअल से आप स्विच हो रहे हैं अपने कंप्यूटराइज accounting में। अभी तो आप कॉपी पे काम कर रहे थे, लेकिन अब आप कॉपी पे ना करके Tally में करेंगे तो जो कॉपी पे आपने काम किया था उस पूरे डाटा को हमें अपने कंप्यूटर पर लाना पड़ेगा, है ना। तो यही प्रोसेस हम लोग कर रहे हैं कंप्लीट। चलिए अब यहाँ पे हम सन्ड्री डेटर भी बनाएंगे आरती एजेंसी पैंतीस हज़ार का। तो हम चलते हैं ledger में, account info, ledgers, create multiple ledger में, और यहाँ पे सन्ड्री डेटर के लिए हम एस यू प्रेस करेंगे। देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा सन्ड्री डेटर का ले, आ, ग्रुप, और इस पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमारा जो पहला ledger बनेगा आरती एजेंसी पैंतीस हज़ार का है, तो आरती एजेंसीज पैंतीस हज़ार। नेक्स्ट रहेगा, देखिए नेक्स्ट रहेगा आपका दीपक ट्रेडर्स अट्ठाईस हज़ार का, दीपक ट्रेडर्स रहेगा अट्ठाईस हज़ार का। और इसके बाद आपका रहेगा महेंद्र स्टोर पचास हज़ार का।
ठीक है, पचास हज़ार हो गया महेंद्र स्टोर। और नेक्स्ट रहेगा आपका दीक्षा एजेंसी पच्चीस हज़ार का, ठीक है। इसको आप एंटर प्रेस करा लेंगे और इसको भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपने बनाया है सन्ड्री डेटर का और ये मिलेगा करंट असेट के अंदर सन्ड्री डेटर, ठीक है। तो आपको जाना पड़ेगा बैलेंस शीट, बैलेंस शीट के लिए बी प्रेस किया, उसके बाद यहाँ करंट असेट में आ जाएंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। अभी करंट असेट में आपका सन्ड्री डेटर है और ये एक लाख तिरसठ हज़ार रुपये का है। एंटर प्रेस करके हम यहाँ पे देख सकते हैं और इसमें हमारा टोटल यहाँ पे कितना आ रहा है, एक लाख अड़तीस हज़ार रुपये आ रहा है। तो कहीं फिर से मिस्टेक कर गए, पैंतीस हज़ार आरती एजेंसी हो गया, पैंतीस हज़ार आरती एजेंसी हो गया, ठीक है। उसके बाद अट्ठाईस हज़ार और पचास हज़ार है, तो अट्ठाईस हज़ार हो गया दीपक ट्रेडर्स और दीक्षा एजेंसी हो गया पचास हज़ार रुपये। और फिर महेंद्र स्टोर आपका कितना है, महेंद्र स्टोर आपका है पचास हज़ार का, ठीक है। तो महेंद्र स्टोर आपका हो गया पचास हज़ार का। और दीपक एजेंसी यहाँ पे आप बना चुके हैं, दीपक एजेंसी यानी कि ये दीक्षा एजेंसी है और पच्चीस हज़ार का है, इसको सही कर देते हैं। चलिए अब हमको दिखाते हैं कि ledger कैसे सही करते हैं। तो देखिए जो दीपक एजेंसी यहाँ पे दिया गया है ये दीक्षा एजेंसी है, सॉरी दीक्षा एजेंसी ही है, बट ये कितना है आपका, यहाँ पर ये अमाउंट पचास हज़ार दिया गया है, लेकिन दीक्षा एजेंसी का जो अमाउंट है वो आपका पच्चीस हज़ार रुपये का है, है ना। दीक्षा एजेंसी का अमाउंट पच्चीस हज़ार रुपये का है, यही मिस्टेक हो गई है। तो अब इस मिस्टेक को कैसे दूर करते हैं, यानी कि कैसे हम इसे संशोधित करेंगे। मल्टीपल ledger में अगर आपने बनाया है तो आप चाहें तो मल्टीपल में कर सकते हैं, अदरवाइज आप सिंगल ledger में भी कर सकते हैं। तो अकाउंट इन्फो पे जाएंगे, लेजर्स में जाएंगे और यहाँ अल्टर पे आ जाएंगे। अब यहाँ पर जो ledger आपसे गलत हुआ है वो दीक्षा एजेंसी का हुआ है, तो इसको आप यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। देखिए एंटर प्रेस करते रहेंगे आप और नीचे आप अमाउंट जो है वो यहाँ पे पच्चीस हज़ार कर देंगे। ओके, सेव हो चुका है। अब एक बार चेक करते हैं बैलेंस शीट, उसके बाद करंट एसेट में, और यहाँ पे देखिए टोटल अमाउंट हमारा एक लाख अड़तीस हज़ार आ चुका है जो कि यहाँ पे दिया गया है, बिल्कुल करेक्ट हो गया। तो बाय मिस्टेक ये पचास हो गया था पच्चीस का, ठीक है। इसके बाद अब बैंक अकाउंट भी ओपन करना होगा। तो बैंक अकाउंट यहाँ पे दो लाख रुपए का है, जैसा कि अपनी बैलेंस शीट को एक बार चेक करें आप। देखिए यहाँ पे बैलेंस शीट में कितना दिया गया है, इन्वेस्टमेंट तक तो हमने बना लिया है और स्टडी डेटर भी हमने क्रिएट कर लिए हैं। क्लोजिंग स्टॉक हमारा नेक्स्ट आगे बताएंगे। क्लोजिंग स्टॉक मीन्स इस दुकान में बहुत सारा ऐसा प्रोडक्ट है जो अभी बेचने के लिए रखा हुआ है, सेव है उस दुकान के अंदर, तो उस प्रोडक्ट को भी तो हमें अपनी Tally में लाना होगा। तो वो क्लोजिंग स्टॉक है, उसको हम आगे बताएंगे आपको कैसे लाएंगे। अभी सनी डेटर भी बना लिया है। बैंक और कैश मिलाकर के दो लाख पचास हज़ार है, जिसमें बैंक में दो लाख रुपए है और कैश में पचास हज़ार रुपये है। इसको भी हमें ओपनिंग बैलेंस में लाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर बैंक अकाउंट में कौन कौन से अकाउंट हैं, एच डी एफ सी का है, आई सी आई सी आई का है और पंजाब नेशनल बैंक का है। चलिए बैंक अकाउंट के अंदर इन इनके ledger को भी बना लेते हैं।
तो आप वापस आएंगे इसके बटन से, अकाउंट इन्फो में जाके लेजर्स पे जाएंगे और यहाँ मल्टीपल में क्रिएट करेंगे और अंडर यहाँ लेंगे आप बैंक अकाउंट, ठीक है। अब हमें बनाना है एच डी एफ सी का, एच डी एफ सी का ledger बनाना है और एच डी एफ सी में हमारा जो अमाउंट है वो कितना है, सत्तर हज़ार रुपये है। तो हम यहाँ अमाउंट डालेंगे सत्तर हज़ार रुपये। नेक्स्ट जो हमारा बैंक अकाउंट रहेगा वो आई सी आई सी आई बैंक है, पैंतीस हज़ार रुपये का, ठीक है, आई सी आई सी बैंक पैंतीस हज़ार का। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट बैंक है वो है पंजाब नेशनल, पचानवे हज़ार का। कितना है, पचानवे हज़ार का है और इसको हमने सेव कर लिया है, ठीक है। तो सारे ledger हमने बना लिए हैं और ये टोटल हमारा दो लाख रुपए का हुआ है। सेव करके हम एक बार चेक करते हैं तो ये जो हमारा बैलेंस होगा, जो बैंक अकाउंट का बैलेंस होगा वो कहाँ मिलेगा हमें, इसके लिए यहाँ पे दिया नहीं गया है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए मुझे बैलेंस शीट पे जाना होता है। बैलेंस शीट पे जाने के बाद करंट असेट में ही आना है आपको और एंटर प्रेस करना है। यहीं पर आपको मिलता है बैंक अकाउंट का ऑप्शन, यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो देखो आपने तीन अकाउंट क्रिएट किए हैं और टोटल हमारा जो अमाउंट है वो दो लाख रुपए का है, है ना। तो ये हमने बैंक अकाउंट जो भी हमारा बैंक में पैसा था वो भी हमने यहाँ पे दिखा दिया है अपने बैंक अकाउंट को, ठीक है। स्केप बटन से वापस आते हैं। अब एक ledger और आपका बना है, शेष रह गया है बनाने के लिए। देखिए यहाँ पे लिखा है entering opening balance for ledger account cash. Cash में भी इनके पास पचास हज़ार रुपये है। चूँकि जब आपको, आप जानते हैं कि जब Tally में कोई भी ledger आप जब Tally में आप कंपनी को बनाते हैं उस समय ledger आपका जो कैश का होता है वो ऑलरेडी बन जाता है और प्रॉफिट एंड लॉस का भी ऑलरेडी बन जाता है। तो हम कैश में कैसे पचास हज़ार रुपये पहुँचाएंगे, इसके लिए मुझे करना क्या होगा, गेटवे ऑफ Tally पे जाना है आपको, अकाउंट इन्फो में जाना है, ledger में जाके अल्टर कर देंगे, अल्टर मीन्स उसको संशोधित कर देंगे और उसमें ओपनिंग बैलेंस में पचास हज़ार रुपये भर देना है। बस इतना सा आपको काम करना है। तो यहाँ पे आते हैं अकाउंट इन्फो में, उसके बाद लेजर्स में जाते हैं, अल्टर पे जाएंगे। ध्यान रखना है कहाँ जाएंगे, अल्टर वाले ऑप्शन पे जाएंगे, क्योंकि कोई भी संशोधन करेंगे अगर डिलीट करेंगे तो अल्टर पे जाना पड़ेगा, ऑलरेडी पहले बता चुके हैं, है ना। अगर कोई चीज़ आपको दिक्कत लग रही हो तो आप प्रीवियस क्लास अवश्य देख लें ताकि सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएं, क्योंकि जो बच्चा सीधा इसी क्लास को देखेगा उसके बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाला है। शुरुआत से आपको देखना पड़ेगा, class one, class two, class three, class four, class five, जो भी क्लास आपको मिल रही है आप शुरुआत से बारी बारी से देखेंगे तभी सारी चीज़ें समझ में आएंगी, बीच में कोई भी चीज़ समझ में आने वाली नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अल्टर में जाना है और अब यहाँ से मुझे किसको अल्टर करना है, कैश को। तो हम कैश यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। हमने कीबोर्ड से कैश लिखा और ये सेलेक्ट हो गया, एंटर प्रेस किया। इसका ओपनिंग बैलेंस मुझे यहाँ पे डाल देना है, कितना है, पचास हज़ार रुपये का है। तो हम यहाँ पचास हज़ार रुपये एज ए ओपनिंग बैलेंस में डाल देते हैं कैश में और एंटर प्रेस करके इसे स्क्रीन को हम सेट कर लेते हैं। तो ये हमारा जो कैश है वो हमने अपना भर दिया है, ठीक है।
तो ये चीज़ कैश भर दी और चेक कैसे करते हैं, बैलेंस शीट में जाना है, करंट एसेट में जाना है, कैश इन हैंड देख लेना है। चलिए चलते हैं बैलेंस शीट में। तो वापस आते हैं गेट, कहीं पर भी जाने के लिए गेटवे ऑफ Tally आना पड़ता है। आप देख सकते हैं ऊपर यहाँ पे गेटवे ऑफ Tally है, हम वापस आ गए हैं और इस, इस पर आने के लिए हम स्कैप बटन प्रेस कर सकते हैं और नीचे आप आएंगे, यहाँ पे बैलेंस शीट का ऑप्शन दिया होता है, या इसके लिए आप बी प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। जो ये रेड आ रहे हैं, एक बात और बता दूं, जो रेड आ रहे हैं ना, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, देखिए इन्वेंट्री के लिए टी आ रहा है, अकाउंट के लिए वी आ रहा है, ऐसे जो रेड आ रहे हैं इनको आप दबाएंगे तो ये शॉर्टकट की होती हैं। बी के लिए, बैलेंस शीट के लिए वी आ रहा है, जैसे हमने बी दबाया तो हम बैलेंस शीट को ओपन कर गए, ठीक है। करंट एसेट में ही आपको जाना है, करंट एसेट में ही आप जाएंगे तो करंट एसेट में हम यहाँ आ चुके हैं, एंटर प्रेस करते हैं। देखिए यहाँ पे कैश इन हैंड आपको दिखाई दे रहा है, कैश इन हैंड में भी हमारे पास पैसा आ चुका है, ये आ गया है पचास हज़ार रुपये। तो ये पूरा ओवरऑल आपके सामने एक बैलेंस शीट हमने यहाँ पे एज ओपनिंग बैलेंस में दिखा दी है। जो भी अभी इनका लेखा जोखा कॉपी पर था अब वो कंप्यूटर पर आ चुका है। पुराना हिसाब किताब जितना भी कॉपी पे था वो हमने क्या किया, कंप्यूटर पर ला दिया, क्योंकि आ, ये दुकान जो चल रही थी पहले से और बीच में ये कंप्यूटर पर आना चाहते हैं, अपना अकाउंटिंग करना चाहते हैं फॉर एग्जांपल कोई भी, तो उसके लिए होता है कि एज ए ओपनिंग बैलेंस। और अगर कोई नई शॉप आपने ओपन की है और आप सीधे उसको कंप्यूटर पर ही लाना चाहते हैं तो फिर आप अपना सीधे शुरुआत से ही बना लेते हैं सारा काम, है ना। तो ये हमने एज ए ओपनिंग बैलेंस में यहाँ पे दिखा दिया है। बट अभी इसमें एक चीज़ और बाकी है। अभी यहाँ पे क्या है कि हमने इनका जो Product है, जो गुड्स है, जो बेचते हैं ये सामान, वो अभी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं दिखाया गया है। तो इनका जो क्लोजिंग स्टॉक है, जैसा कि बैलेंस शीट आपकी क्या कह रही है, जो बैलेंस शीट आपकी बता रही है, देखिए यहाँ पे आप देखेंगे आ, ये बैलेंस शीट है, इसमें दिखाया गया है क्लोजिंग स्टॉक भी इनका ये है, ठीक है, तीन लाख पाँच हज़ार आठ सौ पचास रुपये का। इसको भी हम आगे नेक्स्ट आपसे डिस्कस करेंगे। इससे पहले कई बातें आपको बतानी है, वो चीज़ें आप सीखेंगे, उसके बाद हम आगे क्लोजिंग स्टॉक को भी यहाँ पे लेकर आएंगे। फिर हम आपको कैसे सेल करते हैं, कैसे हम परचेज करते हैं, वो सारी चीज़ें दिखाते हैं, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं भी Tally में सीखने के लिए, बहुत सारी चीज़ें आपको बारी बारी से मिलती रहेंगी और ऐसे ही आप सभी लोग क्लास देखते रहिए। दूसरी चीज़, ये पूरा बैलेंस शीट जो आप देख सकते हैं, इसका चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले लो और इस बैलेंस शीट को भी आप फिर क्या करो, आप अपना जो है इसको प्रैक्टिस करो, क्योंकि ये प्रैक्टिस करने के लिए हमने आपको बनाया है, है ना। तो हमने ये खुद ही अपने पास ही बना लिया है सारा सिस्टम, और जो भी ledger वगैरह है ये सब बना के आपको सिखाने के लिए हमने ऐसा किया है ताकि आप अच्छे से सीख पाएँ। क्योंकि किसी चीज़ का जब एग्जाम्पल लेकर चलते हैं तो मुझे लगता है कि फिर आप बहुत आसानी से सीख पाएंगे। तो एक तरीके से एग्जाम्पल यहाँ पे उठाया है हमने और इसको अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो फिर चीज़ें आपको समझ में आने शुरू हो जाएंगी। बट बीच से कोई भी क्लास देखेगा तो मुझे नहीं लगता है कि उसको अच्छे से समझ में आएगा, या फिर उसने Tally को पहले से सीखा हुआ है, हाँ तो वो देख सकता है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बिल्कुल फ्रेशर है, नया बच्चा है और वो Tally सीखना चाहता है तो आपको बिल्कुल शुरुआत से क्लास देखनी है, है ना। तो इसके लिए प्लेलिस्ट आपको बना दी गई है, आप उसमें जाइए, Tally की प्लेलिस्ट है, उसमें से जो क्लास कराए गए हैं वो सारे आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, उसको आप बारी बारी से देखिए, ठीक है। तो फिलहाल आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और अगली क्लास भी आपके लिए काफ़ी अच्छी होने वाली है, तो उस क्लास को भी सभी साथी देखें। और अभी आठ तीस पर आपको एक ट्रिपल सी एग्जाम की भी क्लास मिलने वाली है। हालांकि कल किसी कारण से क्लास नहीं हो पाई थी, बट आज आपको क्लास मिलेगी। तो ट्रिपल सी की जो क्लास होती है वो कई बार बच्चों ने कमेंट किया है कि सर मई वाले बच्चों का कब से क्लास शुरू होगा। तो देखिए, आपका चाहे मई में हो एग्जाम, चाहे आपका मई के बाद एग्जाम हो, चाहे आपका अप्रैल में एग्जाम हो, बट सभी की क्लास एक जैसी ही होती है। तो सभी साथी उस क्लास को देखा करें, प्रैक्टिस किया करें और कोई भी सजेशन, कोई भी सुझाव या कुछ भी आपको अपना बोलना है, कहना है, कुछ पूछना है तो आप कमेंट अवश्य किया करें, ठीक है। या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, ट्रिपल सी वाईफाई से, वहाँ पर आप अपने सवाल कर सकते हैं, आपको जवाब मिलेगा। Thanks for watching, thank you.